हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope you all are doing good and safe at home. तो चलिए जल्दी से एक यमी सी रेसिपी बना लेते हैं। सैफ की जो है शिफ्टिंग ड्यूटी है आज, जल्दी निकलना है तो जल्दी जल्दी से मुझे खाना बनाना है। तो चलिए बनाते हैं आज shahi paneer. बहुत ही टेस्टी रेसिपी है और बनने में बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो shahi paneer बनाने के लिए मैं यहाँ पर तीन टमाटर ले रही हूँ। टमाटर की क्वालिटी थोड़ी सी मैटर करती है, तो मैंने यहाँ पर बिल्कुल फ्रेश और रेड कलर के टमाटर लिए हैं, जिससे कि ग्रेवी में काफ़ी अच्छा कलर आएगा। और एक अनियन ले ली है, इसको अच्छे से छील करके जो है पहले वॉश कर लेंगे, then chop कर लेंगे। प्याज और टमाटर दोनों ही चीज़ों को हमने रफली चॉप करना है, क्योंकि बाद में हमने जो है इसका पेस्ट ही बनाना है। साथ ही साथ मैं तो क्लीनिंग भी करती रहती हूँ ताकि बहुत ज़्यादा चीज़ें ना फैलें और किचन भी जो है हमारी बिल्कुल क्लीन रहे। पैन के अंदर थोड़ा सा ऑयल ऐड करेंगे, हल्का सा गर्म करेंगे और ऐड कर देंगे ज़ीरा, दो तेज पत्ता, एक बड़ी इलायची ऐड करेंगे और एक छोटा सा टुकड़ा मैं स्टार का ऐड कर रही हूँ। हल्का सा सौटे कर लेंगे। Then add कर देंगे इसके अंदर अनियंस। अनियंस को हमने हल्का सा सौटे करना है पहले, ताकि वो थोड़ी सी जो है सॉफ्ट हो जाए। उसके बाद ऐड कर रही हूँ मैं यहाँ पर कश्मीरी मिर्च, दो मीडियम साइज़ की ले लें अगर आपके पास हो, ना हो तो अवॉइड कर सकते हैं। एक चम्मच भर के ऐड करेंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट और इसका कच्चापन जो है ख़त्म होने तक इसको थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे लगभग एक मिनट के लिए। Then add कर देंगे टमाटर और अगेन थोड़ा सा चला लेंगे। और मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ ये तीन हरी मिर्च और ये बारह से तेरह जो है मैं काजू ऐड कर रही हूँ। और थोड़े से मैं यहाँ पर तिल ऐड करूँगी, ये दो चम्मच के करीब हैं। काजू से और तिल से इसकी जो ग्रेवी है वो बहुत ज़्यादा टेस्टी हो जाती है और काफ़ी थिकनेस आ जाती है उसके अंदर। जैसे कि आप रेस्टोरेंट वगैरह में खाते हैं बिल्कुल वैसी ही बन करके रेडी होगी। सारी चीज़ों को एक से दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे। और अभी ऐड कर दूँगी मैं इसके अंदर पानी, आधा चम्मच के करीब ऐड कर रही हूँ मैं इसके अंदर नमक, ताकि टमाटर वगैरह हमारे अच्छे से गल जाएं। और बस इसको थोड़ा सा जो है चला लेंगे। Then इसको हमने क्या है कि ढक कर के पकाना है जब तक कि सारी चीज़ें अच्छे से ना गल जाएं। करीब करीब पाँच से छः मिनट के लिए पकाएंगे लो फ्लेम के ऊपर। इतना ये चीज़ें जो हैं पक रही हैं। यहाँ पर मैं लच्छे पराठे बनाऊंगी तो उसके लिए डो प्रिपेयर कर लेंगे, जिसके लिए मैंने यहाँ पर गेहूं का आटा लिया है। और जितना गेहूं का आटा लेंगे उतना ही हमने जो है इसके अंदर मैदा ऐड करनी है, हाफ हाफ प्रोपोर्शन में ऐड करेंगे। और एक चम्मच के करीब मैं इसके अंदर नमक ऐड कर रही हूँ और एक बड़ा चम्मच भर के जो है इसके अंदर हम घी ऐड करेंगे। आटा लगाते वक्त ना मैं इस तरीके से नीचे कपड़ा डाल लेती हूँ ताकि परात जो है वो खिसके ना इधर उधर। तो सबसे पहले सारी चीज़ों को मिक्स कर लेंगे एक बार।
और उसके बाद जो है थोड़ा थोड़ा पानी करके डालेंगे और अपना आटा लगाते जाएंगे। पानी यहाँ पर मैंने ठंडा नहीं लिया है, हल्का सा उसको गुनगुन, बहुत ज़्यादा गर्म भी पानी नहीं लेना है। इस तरीके से आप आटा लगाएंगे ना तो आपके पराठे बहुत अच्छे बन करके रेडी होंगे। और इस सब्ज़ी के साथ लच्छे पराठे इतने मज़े के लगते हैं ना। आप नान भी ट्राई कर सकते हैं, लेकिन वो थोड़ा सा लेंथी प्रोसेस हो जाता है, तो इसलिए मैं lachha paratha जो है प्रेफर करूँगी। और आज तो मुझे जल्दी भी बनाना है खाना, तो इसलिए बस मैं lachha paratha मैंने सोच के रखा था पहले से ही, और मुझे वाकई में पर्सनली बहुत ज़्यादा पसंद है। तो हम मसाले वाला lachha paratha बनाएंगे। आटा जो है वो हमारा लग गया है, तो टाइम जो है हमने बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना है। जैसे ही हमें मतलब खाना बनाने में बीच-बीच में टाइम मिलेगा तो हम अपनी दूसरी तैयारियां करेंगे। और बस आटे को जो है मैंने कपड़े से ढक दिया है और इसको साइड पर रख देंगे। और देखिए इतना हमने आटा लगाया है, हमारी जो ये टमाटर वगैरह हैं ये सारी चीज़ें अच्छे से गल गई हैं। और बस इनको साइड पर रख के थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। और इतना जो हमारी ये चीज़ें ठंडी हो रही हैं, मैंने यहाँ पर पनीर निकाल लिया है। इसको मैंने घर में ही बनाया है, रात ही मैंने बना करके जो है फ्रिज के अंदर डाल दिया था। और ये देखिए होममेड पनीर है, इतना मस्त बनाया ना, इतना ज़्यादा, और खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी है ये। तो घर में भी चीज़ें बहुत अच्छी बनती हैं, आप ट्राई किया कीजिए कि घर में सारी चीज़ें बनाने का। और बस मैं इसको जो है छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लूँगी, और जो मुझे अनइवन पीसेस लगेंगे ना उनको मैं साइड पर डालती जा रही हूँ। इसको जो है हम सब्ज़ी के अंदर नहीं डालेंगे, लेकिन इसको यूज़ करेंगे हम ग्रेवी बनाने के लिए। और यहाँ पर जो है मैं रायते की तैयारी कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने कर्ड ले लिया है एक बाउल के अंदर। इसके अंदर ऐड कर रही हूँ मैं ये वन टीस्पून भर के Raita मसाला। इसको भी मैंने घर में ही बनाया है और इसकी जो है वीडियो भी मैंने शेयर की हुई है, तो आप चेक कर सकते हैं। बहुत सारी मैं घर में चीज़ें बनाती हूँ होममेड। थोड़ी सी मैंने बूंदी और आधा प्याज इसमें काट करके डाली है, बहुत मज़े का लगता है ये Raita. सारी चीज़ें डालने के बाद इसको एक बार विस्क कर लेंगे। जितना मुझे पानी चाहिए था उतना मैंने ऐड कर दिया है और अभी भी ये जो है काफ़ी गाढ़ा Raita बन करके तैयार हुआ है। ये देखिए बहुत अच्छा लगता है। और Raita भी हमारा रेडी हो गया है, तो इसको मैं साइड पर रख दूँगी। और इतने में देखिए हमारी जो ये टमाटर वगैरह ना, ये सारी चीज़ें काफ़ी अच्छे से ठंडी हो गई है और हमारा टाइम भी वेस्ट नहीं हुआ। तो इसको जो है ट्रांसफ़र कर देंगे एक जार के अंदर। और देखिए आला है ना जो है किचन के अंदर आ गई, क्योंकि इसको पनीर ना बहुत ज़्यादा पसंद है और आज तो वैसे ही थोड़ा कम ही पनीर है मेरे पास, तो लेकिन फिर भी मैं इसको थोड़ा सा दे दूँगी। अगर ऐसी चीज़ें बच्चे खाते हैं तो अच्छी बात है।
ये जो मैंने थोड़े से पनीर के पीसेस बचा करके रखे थे तो इसमें से थोड़े तो मैंने अलायना को दे दिए हैं और बाकी बच्चे जो है मैं इस ग्रेवी के अंदर ऐड कर दूँगी और इसके साथ ही मैं इसको ग्राइंड करूँगी। बहुत अच्छा टेस्ट जो है आपकी ग्रेवी के अंदर ऐड हो जाता है। पहले आपने बिना पानी ऐड किए इसको जो है अच्छे से ग्राइंड कर लेना है और जैसे ही थोड़ा सा ग्राइंड हो जाए इसके अंदर मैं थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी। साइड पर से जो है थोड़ा सा स्क्रैच कर लेंगे और बस इसको जो है अच्छे से ग्राइंड करना है। हमने बिल्कुल स्मूथ एक पेस्ट बना करके तैयार करना है। ये देखिए बहुत ही अच्छा जो है पेस्ट बन करके रेडी हो गया है। अगर आपको लगे कि थोड़ा सा मोटा मोटा कुछ है तो एक बार ना आप इसको छान लें, तब इसको जो है अपनी ग्रेवी में ऐड करें। और मेरा जो है ये बहुत ही एकदम फाइन बन करके रेडी हुआ है तो मैं इसको एज it is he use करूँगी। पैन के अंदर ऐड कर दिया है मैंने बटर, दो बड़ा चम्मच के करीब है और दो चम्मच ही मैंने इसके अंदर ऑयल ऐड किया है। फ्लेम को जो है बिल्कुल लो ही रखना है और थोड़ा सा हल्दी, धनिया पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च ऐड की है मैंने। हल्का सा जो है इसको हमने सोटे करेंगे और जैसे ही हल्के से बबल्स आने लगे इसके अंदर जो है ऐड कर देंगे हमारी ग्रेवी। बहुत ज़्यादा ओवर नहीं पकाएंगे मसालों को, नहीं तो वो जल सकते हैं और फिर टेस्ट भी ख़राब होगा और कलर जो है वो भी हमारी ग्रेवी का ख़राब हो जाएगा, पूरा ब्लैक हो जाएगा। नहीं तो कलर जो है इसके अंदर कश्मीरी मिर्च की वजह से बहुत ही अच्छा आता है। और बस इसको चला लेंगे। जार के अंदर मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है और इसको हिला करके इसके अंदर ऐड कर देंगे। आधा चम्मच ऐड किया है मैंने नमक, एक चम्मच के करीब चीनी, एक चम्मच के करीब ऐड करेंगे कस्तूरी मेथी। बहुत ही मज़े की बनती है। थोड़ी सी मैंने केचप ऐड की है। इस तरह से अगर आप बनाएंगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है, बिल्कुल रेस्टोरेंट वाला टेस्ट आता है इसके अंदर। और बस सारी चीज़ें ऐड करने के बाद इसको ढक करके पकाएंगे पाँच से छः मिनट के लिए। और इतना हमारी जो है ग्रेवी बन रही है। हम मैं यहाँ पर लच्छे पराठे के लिए पेड़े वगैरह रेडी कर लूँगी। सबसे पहले नॉर्मली जैसे हम रोटी बनाते हैं, एक बड़ी सी रोटी बना लेंगे। रोटी के ऊपर अप्लाई करेंगे ऑयल। ऑयल हमने अच्छे से लगाना है, तभी हमारे जो लच्छे हैं वो अच्छे से निकलेंगे। ऊपर से थोड़ा सा आटा डस्ट करेंगे, क्योंकि मैं मसाला वाला lachha paratha बना रही हूँ तो इसके अंदर आप अपने पसंद के कोई भी मसाले ऐड कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर लाल मिर्ची और ज़ीरा पाउडर ऐड कर रही हूँ, एक एक चुटकी। और इस तरीके से जो है इनको मोड़ते जाएंगे, फ्लिप करेंगे और बस ऊपर की तरफ रखते जाएंगे इस तरीके से। बहुत इजी है इसको बनाना।
एंड that's it. और इसको ना हम थोड़ा सा इस तरीके से स्ट्रेच कर लेंगे और ऊपर वाले पार्ट को जो है हम ऊपर की तरफ ही रखेंगे, जहाँ पर हमने मसाला वगैरह लगाया है उसको इधर उधर नहीं करना है, तभी आपके जो लच्छे हैं वो एकदम अच्छे से ऊपर की तरफ निकलेंगे। और लास्ट वाले पार्ट को जो है पीछे की तरफ टक कर देंगे और जो है एक लोई हमारी बन कर के रेडी हो गई है। इसी तरीके से जो है बना लेंगे सारे। मैं सैफ के लिए पहले खाना रेडी कर रही हूँ, तो बस तीन चार बना करके रख दूँगी। इतने में हमारी जो ग्रेवी है वो भी बन करके तैयार हो जाएगी। तो बस इसी तरीके से सारे रेडी कर लेंगे। और चलिए एक बार ग्रेवी को चेक कर लेते हैं। ग्रेवी जो है वो हमारी काफ़ी अच्छे से पक गई है। जो उसके अंदर ऑयल था वो भी अच्छे से ऊज़ आउट हो गया है। इसका मतलब है कि ग्रेवी हमारी काफ़ी अच्छी पकी है। तो इसके अंदर मैं पानी ऐड कर रही हूँ और ये बिल्कुल गर्म पानी मैंने ऐड किया है। ठंडा पानी बिल्कुल भी ऐड ना करें क्योंकि उसकी वजह से जो है आपका टेस्ट काफ़ी वेरी करता है। और जो पनीर कट करके रखे थे वो भी इसके अंदर ऐड कर देंगे। पनीर डालने के बाद तीन से चार मिनट के लिए इसको और पका लेंगे ताकि पनीर जो है वो भी हमारा अच्छे से कुक हो जाए। वैसे तो उसमें ज़्यादा टाइम लगता नहीं है, दो तीन मिनट में अच्छा कुक हो जाएगा। और जो हमने पानी ऐड किया है उसके साथ हमारी जो है ग्रेवी अच्छे से कुक हो जाए। ये देखिए हमारी जो ग्रेवी है बहुत अच्छे से कुक हो गई है और थिकनेस जो है काफ़ी ज़्यादा है इसकी, बहुत अच्छी थिकनेस है, मतलब बहुत ज़्यादा भी नहीं अच्छी लगती, बहुत ज़्यादा पतली भी ये सब्ज़ी जो अच्छी नहीं लगती। तो गैस के फ्लेम को मैंने ऑफ़ कर दिया है और थोड़ा सा ऐड किया है इसके अंदर गरम मसाला, घर का बना गरम मसाला है इसलिए मैंने आधा चम्मच ऐड किया है। थोड़ा सा फ्रेश कोरिएंडर ऐड किया है और ये फ्रेश क्रीम मैं ऐड कर रही हूँ। ये मार्केट वाली क्रीम है, आप चाहें तो घर की जो मलाई होती है वो भी आप इसके अंदर जो है ऐड कर सकते हैं। बस उसको थोड़ा सा फेंट ले पहले चम्मच से, उसके बाद आप इसके अंदर ऐड कर दें। और ये देखिए हमारी जो सब्ज़ी है बहुत मज़े की जो है खुशबू इसके अंदर से आ रही है। इस तरीके से बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे और सब्ज़ी हमारी बिल्कुल बन करके रेडी हो गई है। और इसको जो है मैं साइड पर रख दूँगी। और अभी पराठे बनाने के लिए जो है हमने
तैयारी कर लेनी है।
और बस जल्दी जल्दी जो है पराठे बना करके तैयार कर लेंगे। और जो हमने पेड़े बनाए थे बस वन बाय वन मैं उनको ले लूँगी। और हल्का सा जो मैंने उसके ऊपर आटा लगाया है और बहुत ज़्यादा हमने इसको नहीं बेलना है, बहुत ही छोटा पराठा हमने इसका बनाना है। ये देखिए तभी जो हमारे लच्छे हैं वो ऊपर एकदम अच्छे बन करके रेडी होंगे। ये देखिए मैंने छोटा सा इसका पराठा बनाया, बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं बनाया है। और बस थोड़ा सा ये मतलब मोटा ही रहता है लेकिन अच्छे से सिकता है। तो बस इसको जो है तवे के ऊपर डाल देंगे। और साइड में मैंने एक स्टैंड रख दिया है पराठे रखने के लिए, उसके ऊपर थोड़ा एक पेपर डाल दिया है। और मेन चीज़ इसमें क्या होती है ना पराठे बनाने के लिए आपकी, आपको जो है अच्छे से ऑयल लगाना पड़ता है। जितना आप अच्छे से ऑयल लगाओगे उतने ही आपके जो है अंदर तक लच्छे जो है अच्छे सिकेंगे, क्रिस्पी बनेंगे, बहुत मज़े के लगते हैं। तो तेल जो है वो अच्छे से लगाएं।
और इसको हल्का सा ना हम इस तरीके से जो है प्रेस करते हुए पकाएंगे ताकि अंदर तक जो है सारी लेयर्स अच्छे से कुक हो जाएं, दोनों तरफ से हल्के हाथों से जो है। और दूसरी बात ये कि इन पराठों को बनाने के लिए फ्लेम को बिल्कुल लो ही रखना है, हाई फ्लेम पर नहीं बनाना है। लो रखेंगे या कभी-कभी थोड़ा सा बीच में हम मीडियम कर देंगे, हाई बिल्कुल नहीं करेंगे, तभी इसके अंदर जो है बहुत अच्छा सा कलर आएगा, नहीं तो ये पराठे जो है जल जाएंगे, फिर अच्छे नहीं लगते हैं। और ये देखिए कितने अच्छे मतलब हमारे जो लच्छे पराठे हैं वो बन कर के रेडी हुए हैं। देखिए हर एक लेयर जो है इसकी निकल रही है। और आटे के साथ भी ना आप बहुत अच्छे से ये लच्छे पराठे बना सकते हैं घर में। और ये इस सब्ज़ी के साथ तो बहुत मज़े के लगते हैं, एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। और यहाँ पर मैं जो है टिफ़िन पैक कर रही हूँ सैफ़ का। इन पराठों को ना आप बहुत ज़्यादा मोड़ नहीं सकते, तो इस तरीके के एक फ़्लैट से टिफ़िन के अंदर जो है मैंने बस एज़ it is रख दिए हैं। बस हल्का सा इसको मो एक ही तरफ से मोड़ा है और बस इसको कवर करके मैंने रख दिया है। तो पराठे हमारे रेडी हैं। और एक टिफ़िन में जो है मैं ये Raita बनाया था, ये मैं डाल दूँगी और थोड़ी सी जो है सब्ज़ी ऐड कर देंगे इसके अंदर। और बस सारी चीज़ें जो है असेंबल कर देंगे। रेडी हो गया है उनका टिफ़िन, तो चलिए उनको दे करके आते हैं। टिफ़िन्स को जो है मैंने कवर के अंदर डाल दिया था। और ये देखिए अलाइना जो है अपने डैडी को देख करके आ रही है। ये इसका डेली का काम रहता है कि इसको उठा करके जो है देना होता है अपने पापा को। और बस सैफ के जाने के बाद जो है मैंने अपनी प्लेट रेडी कर ली थी। और यहाँ पर मैंने सिरके की प्याज भी रखी हुई है। लास्ट वीडियो में जो मैंने चीज़ें शेयर की थी उसमें मैंने बताया था कि कैसे बनाते हैं, और शॉर्ट वीडियो भी जो है इसकी मैंने डाली है। बहुत मज़े की बनती है ये होममेड सिरके वाली प्याज, बहुत अच्छी लगती है खाने के साथ और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था ये। आज की वीडियो बस इतनी ही, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।